Good morning students. Hmm students are you ready? खनिज संपदा का चैप्टर आप पिछली दो वीडियोस में पढ़ चुके हैं, तो आज थोड़ा सा इसका रिवीजन कर लेते हैं और उसके बाद फिर एक्सरसाइज और question answers स्टार्ट करते हैं। आपको समझ में आ गया है चैप्टर? थोड़ा सा कठिन अवश्य है ये चैप्टर, पर आप इसको पढ़ेंगे और इनकी पिक्चर्स के जरिए जब आप समझेंगे तो इजीली समझ में आ जाएगा। पृथ्वी को खोदकर निकाले गए पदार्थों को खनिज कहते हैं। पृथ्वी को खोदकर जो हम निकालते हैं पदार्थ, उनको हम क्या कहते हैं? खनिज यानी मिनरल्स। खनिजों को निकालने के लिए जमीन में बड़े-बड़े और बहुत गहरे गड्ढे बनाए जाते हैं, इन्हें खान कहते हैं। जो खनिजों को निकालने के लिए बहुत बड़े गहरे गहरे गड्ढे बनाए जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? खान। खनिज पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, धात्विक और अधात्विक। खान में काम करने वाले मजदूरों को हम खनिक कहते हैं। जो गहरे गहरे गड्ढे बनाए जाते हैं उन्हें खान कहते हैं और खान में काम करने वाले मजदूरों को खनिक कहते हैं। और जो पदार्थ निकलता है उसे क्या कहते हैं? खनिज तत्व। कोयला व खनिज तेल अधात्विक खनिज है। दो प्रकार के खनिज होते हैं ना, तो अधात्विक खनिज कौन कौन से हैं? कोयला और खनिज तेल। हमारे देश में अधिकांश कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा व पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। तो कोयला कहाँ कहाँ मिलता है? झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा व पश्चिमी बंगाल। अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। भारत में सबसे ज्यादा अभ्रक उत्पादन होता है। संसार के समस्त लौह भंडार का चौथा भाग हमारे देश में मिलता है। लोहा भी अधिक मात्रा में मिलता है। संसार के समस्त लौह भंडार का कितना भाग? चौथा भाग हमारे देश में मिलता है। हमारे देश में लोहे की अधिकतर खानें लोहे की कहाँ कहाँ पर है? झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। तो आपने ये सारी चीजें जान ली। अब आगे बढ़ते हैं। किसी भी देश के विकास में खनिजों का बहुत महत्व होता है। तो जिस देश में देश में खनिज पदार्थ बड़ी मात्रा में होते हैं वह देश तेजी से विकास करता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि खनिज जो है वो सदा उपलब्ध रहने वाले नहीं हैं। जैसे जैसे खानों से ये खनिज निकाले जा रहे हैं वैसे वैसे क्या है ये कम होते जा रहे हैं। तो इसलिए हमें इनका प्रयोग बहुत सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे करके ये खनिज समाप्त होते जाएंगे। खनिज। चलिए फर्स्ट एक्सरसाइज निकाल लीजिए। फर्स्ट एक्सरसाइज समझ लीजिए। खनिज पदार्थ होते हैं, खनिज पदार्थ होते हैं कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, तीन प्रकार के या चार प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं ना, धात्विक और अधात्विक। तो दो प्रकार के पे आप टिक करेंगे। कोयले को कहा जाता है, कोयले को क्या कहा जाता है? और हीरा, सोना या काला हीरा? तो कोयले को क्या और कहा जाता है? काला हीरा।
संसार के समस्त लौह भंडार का कौन सा भाग भारत में मिलता है? तो अभी आपको बताया था ना कि लोहा हमारे देश में लोहा भी बहुत अधिक मात्रा में मिलता है, लेकिन कौन सा भाग मिलता है? चौथा भाग। संसार, पूरे संसार का चौथा भाग जो है वो लोहा भारत में मिलता है। अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान है। अभ्रक उत्पादन का भारत में कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान। संसार में सबसे ज़्यादा अभ्रक हमारे देश में भारत में उत्पादित होता है। तो ये एक्सरसाइज आपको समझ में आ गई। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज समझ लेते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ये ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से आपको यहाँ पर फिल करने हैं। खानों में काम करने वाले श्रमिकों को कहते हैं। जो श्रमिक खानों में काम करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो आपको बहुत जल्दी से आ गया होगा ना। क्या कहते हैं वंशिका? खनिक। खानों में काम करने वाले श्रमिकों को क्या कहते हैं? खनिक। खनिज पदार्थ हमें रूप में प्राप्त होते हैं। किस रूप में प्राप्त होते हैं खनिज पदार्थ हमें एलिस? आप बताइए। खनिज पदार्थ किस रूप में प्राप्त होते हैं? अशुद्ध रूप में। किस रूप में प्राप्त होते हैं? अशुद्ध रूप में। एक हल्की धातु है। कौन सी धातु एक हल्की धातु है? सौम्या, आप बताइए, कौन सी धातु एक हल्की धातु है? एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम क्या है? एक हल्की धातु है। अभ्रक भारत में पैदा होता है। तो अभ्रक कितने प्रतिशत अभ्रक भारत में पैदा होता है? अब ये कौन बताएगा? किसको मालूम है? रितांश डू you know अभ्रक भारत में पैदा होता है कितना? नाइन्टी परसेंट। कितना पैदा होता है? नाइन्टी परसेंट अभ्रक भारत में पैदा होता है। कोयला व खनिज तेल खनिज हैं। कोयला व खनिज तेल कौन से खनिज हैं? ये तो सबको मालूम होगा। बताया गया था कोयला व खनिज तेल कौन से खनिज हैं? परी आप बताइए, कोयला व खनिज तेल कौन से खनिज हैं? अधात्विक खनिज। कौन से खनिज हैं? अधात्विक खनिज, राइट। तो ये वाली एक्सरसाइज भी समझ में आ गई आपको। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज समझ लें। ओके, आगे बढ़िए। सही और गलत का चिन्ह लगाना है आपको, सेंटेंस पढ़ने हैं और ये पता लगाना है कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा सेंटेंस गलत है। चलिए फर्स्ट सेंटेंस कौन बताएगा, देखते हैं कौन बताएगा फर्स्ट सेंटेंस। धातुएँ हमें शुद्ध रूप में प्राप्त होती हैं। धातुएँ हमें कौन से रूप में प्राप्त होती हैं? शुद्ध रूप में प्राप्त होती हैं। तो क्या ये सेंटेंस इनका सही है कि गलत है? किसको मालूम है? किसको मालूम है ये? रितांश आपको मालूम है?
धातुएँ हमें शुद्ध रूप में प्राप्त होती हैं, गलत है, राइट, क्योंकि धातुएँ तो हमें अशुद्ध रूप में प्राप्त होती हैं, उसके बाद उन्हें शुद्ध किया जाता है। Now second one, हमारे देश में आज़ादी के बाद कोयले का उत्पादन पाँच गुना बढ़ गया है। तो देश में आज़ादी के बाद कोयले का उत्पादन पाँच गुना बढ़ गया है। प्रियांशु, आपने पढ़ा है चैप्टर ध्यान से, तो चलिए आप बताइए, कोयले का उत्पादन पाँच गुना बढ़ गया है, राइट। देश में आज़ादी के बाद कोयले का उत्पादन पाँच गुना बढ़ गया है, ये क्या है, राइट है। नेक्स्ट वन, संसार के समस्त लौह भंडार का चौथा भाग भारत में मिलता है। पूरे संसार के जो लौह भंडार है उसका चौथा भाग भारत में मिलता है, ये भी क्या है, राइट है। खनिज तेल जमीन के अंदर से नहीं प्राप्त होता है। अब ये कह रहे हैं कि खनिज तेल जमीन के अंदर से नहीं प्राप्त होता है, तो बताइए एलिस, क्या बात सही है कि खनिज तेल जमीन के अंदर से नहीं प्राप्त होता है? कौन बताएगा? एलिस को नहीं मालूम। अंशंशिका आप बताइए। अंशंशिका, खनिज तेल जमीन के अंदर से नहीं प्राप्त होता है, तो क्या ये फैक्ट्री में बनता है या पेट्रोल पंप पे मिलता है? खनिज तेल जमीन के अंदर से ही प्राप्त होता है। निकलता कहाँ से है? जमीन के अंदर से। उसके बाद उसे तेल शोधक कारखानों में शुद्ध किया जाता है। इसके बाद ये पहुँचता है दुकानों पर, पेट्रोल पंप पर, तब वहाँ से लोग इसे यूज करते हैं। तो ये क्या है सेंटेंस इनका? गलत। खनिज तेल जमीन के अंदर से नहीं प्राप्त होता है, क्योंकि जमीन के अंदर से ही तो प्राप्त होता है ना, तो ये गलत कह रहे हैं, तो इसलिए ये सेंटेंस क्या हो गया? रॉन्ग। तेल के कुओं से खाना पकाने वाली गैस भी मिलती है। तेल के कुओं से खाना पकाने वाली गैस भी मिलती है, बताइए। राइट, तेल के कुओं से खाना पकाने वाली गैस भी मिलती है, तो ये भी राइट है। तो ये समझ में आ गया आप लोगों को। अब आपको ऐसा करना है कि जो पहली एक्सरसाइज है उसको आप कॉपी पे करेंगे और सेकंड एक्सरसाइज कॉपी पे करेंगे। ये राइट रॉन्ग वाली एक्सरसाइज आप बुक में ही फिल कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें कोई बहुत ज़्यादा वैसा नहीं है, ये आप बुक से ही समझ सकते हैं, बुक से ही लर्न कर सकते हैं। तो आप फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज कर लीजिएगा। इसके बाद फोर्थ एक्सरसाइज जो मैचिंग की है उसको भी कॉपी पर करिएगा और question answer भी कॉपी पर करने हैं। चलिए अब नेक्स्ट एक्सरसाइज करते हैं। सही मिलान कीजिए, सही मिलान कीजिए, मैचिंग करनी है यहाँ पर आपको। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में भिलाई, यहाँ पर क्या है? लौह इस्पात के कारखाने हैं, लौह इस्पात के कारखाने छत्तीसगढ़ में भिलाई में। Odisha, second one Odisha, Odisha में राउरकेला राउरकेला में लौह इस्पात के कारखाने हैं। थर्ड क्या दिया हुआ है? झारखंड। झारखंड में बोकारो बोकारो में लोहा इस्पात के कारखाने हैं। जमशेदपुर व पश्चिम बंगाल में दुर्गापुर दुर्गापुर लौह इस्पात के कारखाने हैं। कोलार कोलार किसको कहते हैं हम? कोलार हैं सोने की खान। कर्नाटक में सोने की खान है, उसको वो खानों का क्या नाम है? कोलार की खानें कही जाती हैं। इसके बाद तांबा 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 का क्या है? बिजली का सुचालक। तांबा क्या होता है? बिजली का सुचालक होता है, इसलिए इलेक्ट्रिक वायर्स में तांबे के तार लगाए जाते हैं। चलिए अब question answer करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? खनिज पदार्थ किसे कहते हैं? खनिज पदार्थ किसे कहते हैं? पृथ्वी की खुदाई करके जो वस्तुएँ प्राप्त होती हैं उन्हें खनिज कहते हैं। खुदाई करके जो वस्तुएँ प्राप्त होती हैं उन्हें खनिज कहते हैं, जैसे कोयला, लोहा, सोना, अभ्रक आदि। ऐसे बहुत सारे खनिज हैं ना जो खुदाई करके प्राप्त होते हैं, तो आप इसमें से चार पांच के नाम लिख सकते हैं। खनिज पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? खनिज पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? खनिज पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? धात्विक और अधात्विक। खनिज पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, धात्विक, अधात्विक। लोहा महत्वपूर्ण खनिज क्यों है? लोहा महत्वपूर्ण खनिज क्यों है? ये यहाँ पर धा हम्म। लोहे से हमारे दैनिक प्रयोग की अनेक वस्तुएँ बनाई जाती हैं। लोहा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि दैनिक प्रयोग की आप देखते होंगे ना, आपके घर में भी बहुत सारी चीज़ें लोहे की बनी हुई होती हैं, फर्नीचर भी होता है लोहे का, बहुत सी चीज़ें रोज में काम आने वाली सब लोहे की बनी होती हैं, जैसे कैंची, सुई, औजार, मशीनें, रेल की पटरी, इंजन, मकान, पुल, बांध, तो इन सभी में लोहे का प्रयोग होता है। और घर में आप देखते हैं बहुत सारा सामान होता है जो है ना, लोहे की अलमारी भी होती है, फर्नीचर भी होता है, तो लोहा हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए हमारे देश में कोयला किन राज्यों में पाया जाता है? हमारे देश में कोयला किन राज्यों में पाया जाता है? हमारे देश में अधिकांश कोयला झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा व पश्चिमी बंगाल में पाया जाता है। हमारे देश में अधिकांशतः कोयला कहाँ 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 मिलता है कोयला? झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिमी बंगाल में पाया जाता है।
फिफ्थ क्वेश्चन, हमारे देश में अधिकांश खनिज तेल किन राज्यों में मिलता है? तो खनिज तेल हमारे देश में किन राज्यों में मिलता है? हमारे देश में अधिकांश खनिज तेल असम व गुजरात में मिलता है। कहाँ कहाँ पर मिलता है? असम और गुजरात में मिलता है। तो इस तरह आपके पांचों क्वेश्चंस हो गए। तो अब आपको कॉपी पर अपनी राइट रॉन्ग वाली एक्सरसाइज नहीं करनी है और सभी एक्सरसाइज और question answer करने हैं। पर एक चीज ध्यान रखें कि सब question answer लर्न करके तभी कॉपी में लिखें। सिर्फ ये वीडियो देखकर चीटिंग करके काम नहीं करना है, फिर आपको आएगा कैसे ये? तो इसलिए क्वेश्चन आंसर्स को लर्न करके तभी कॉपी में लिखें, एक्सरसाइज भी सब समझ लें। और ये ऐसा ना हो कि मम्मियों से काम करवाएं, मम्मियों से काम नहीं करवाना है, खुद ही काम करना है और लर्न करके करना है। आपको कॉपी में इसलिए करवाया जाता है जिससे कि आप जब आगे एग्जाम होंगे तो अपनी कॉपी उठाकर सारा लर्न कर लेंगे, आपको सभी कुछ एक जगह मिल जाएगा। तो इसलिए आपको कॉपी में कराया जाता है काम। तो ध्यान से करें, अच्छी राइटिंग में करें। एलिस, आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है, राइटिंग सुधारिए, अच्छा साफ साफ लिखा करिए, ठीक? तो सभी बच्चे ध्यान से लर्न करके तभी कॉपी में काम करेंगे। ओके।